So welcome to the third part of this drawing. Previous दो वीडियोस में मैंने एक तो outlines and second facial shading के बारे में बताया था। And today we are going to learn कि हम किस तरह से हेयर एंड बियर्ड ड्रॉ कर सकते हैं कलर पेंसिल से। एंड कलर पेंसिल्स के बारे में मैंने ऑलरेडी बताया है कि आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो। जस्ट because मैं Brustro का यूज़ कर रहा हूँ it doesn't mean कि आपको भी Brustro के ही यूज़ करने हैं। ये ध्यान रखो कि अभी आप सीख रहे हो तो आपका ध्यान इन चीज़ों पर मत लाओ कि ये कौन सा ब्रांड है वो कौन सा ब्रांड है। आपके पास जो भी हो, चीप ब्रांड या फिर कोई भी हो, वो यूज़ करो। आगे जाकर आप डेफिनेटली कई सारे ब्रांड्स तो एक्सप्लोर करोगे ही। And now let's start the shading. So first हम ब्राउन कलर के एक शेड से बेस लेयर ऐड करेंगे। एंड अब तक अगर आप डायरेक्टली ब्लैक कलर से ही हेयर्स वगैरह ड्रॉ करते थे then आगे से मत करना, because ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है जो कि कई सारे बिगिनर्स मिस करते हैं एंड मैं भी करता था, बट don't worry, आगे से मत करना। सबसे पहले ब्राउन कलर के एक शेड से हमें बेस लेयर ऐड करना है। एंड आप हेयर के डायरेक्शन में भी स्ट्रोक्स लगा सकते हो या अदरवाइज आप सिंपल शेडिंग भी कर सकते हो, बट मैं प्रेफर करूंगा कि हेयर्स के डायरेक्शन में ही स्ट्रोक्स लगाना। एंड फर्स्ट लेयर कंप्लीट होने के बाद हम अगेन ब्राउन कलर के लाइटर एंड डार्कर शेड से लाइट्स एंड शेडोज के अकॉर्डिंग एक और लेयर ऐड करेंगे। एंड ये दो लेयर शेड करने के बाद ही हमें ब्लैक कलर के शेड का यूज करना है। एंड ध्यान रहे कि आपकी पेंसिल काफी हद तक शार्प रहे, because obviously आप ऑब्जर्व तो करते ही होगे कि हमारे हेयर्स कितने ज़्यादा फाइन होते हैं। सो अगर आपकी पेंसिल शार्प रहेगी तो आपके स्ट्रोक्स भी फाइन ही लगेंगे। एंड अब बात आती है हाईलाइट्स की कि इस मीडियम में हम किस तरह से फाइन हाईलाइट्स क्रिएट कर सकते हैं, because इतने सारे लेयर्स ऐड करने के बाद कोई इरेजर तो मुश्किल से ही वर्क करेगा इस पर। एंड अगर हमने यूज़ करने का ट्राई भी किया then हमें उतने स्मूथ रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। हो सकता है स्ट्रोक्स काफ़ी ज़्यादा रफ दिखे, but I have a solution for this, जो कि है ये कटर। आप कटर की हेल्प से इजीली फाइन हाईलाइट्स क्रिएट कर सकते हो। एंड आप किसी भी कटर का यूज़ कर सकते हो, इस टाइप के 10-20 रुपीज़ में ईजिली मिल जाते हैं। ये तो मैंने कभी ऐसे ही परचेज कर लिया था एंड ऐसे ही पड़ा रहता है ये, that's why I am using this. But काम वही है कि हमें इस तरह से स्ट्रोक्स लगाने हैं। एंड इस पूरे प्रोसेस को आपको रिपीट करना है जब तक आपको वो रियलिस्टिक या फिर सेटिस्फाइंग रिजल्ट ना मिले। एंड इसी सेम टेक्निक से हम बियर्ड भी शेड करेंगे, बस यहाँ पर आपको ब्राउन कलर के साथ थोड़ा स्किन कलर का भी यूज़ करना है as a base layer, because obviously beard हमारे स्किन के ऊपर ही होता है। That's why हम स्किन कलर के शेड का भी ऐड करेंगे हमारे बेस लेयर में, so it will look more natural. So बस बाकी आपको सेम प्रोसेस ही अप्लाई करना है। अब आप थोड़ी देर वीडियो देखो, ऑब्जर्व करो, मैं मिलता हूँ आपको कुछ मिनट्स बाद।
एंड इन सब के बाद एक और चीज़ है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है हेयर एंड बियर्ड का स्किन में मर्ज होना। लाइक पार्टीशन नहीं दिखना चाहिए कि हेयर यहाँ पर है एंड स्किन यहाँ पर है, दोनों एक दूसरे में अच्छे से मिक्स होने चाहिए। एंड उसके लिए हम लास्ट में शेडोज वगैरह ऐड करेंगे, दोनों कलर्स को एक दूसरे में अच्छे से मर्ज करेंगे। मतलब इन शॉर्ट वही कि हेयर एंड बियर्ड स्किन से डिफ्रेंशिएट नहीं होना चाहिए, दोनों को अच्छे से मिक्स करना है, so it will look more natural. So इसी तरह से मैं हेयर एंड बियर्ड वगैरह शेड करता हूँ कलर पेंसिल से। एंड I was thinking कि इसी वीडियो में हम पूरी ड्राइंग कंप्लीट करेंगे, बट जर्सी में भी कई सारे डिटेल्स थे एंड ट्रॉफी वगैरह भी था। सो I thought कि इस पार्ट में इतना ही रखते हैं, बाकी का शेडिंग करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।
नेक्स्ट वीडियो।